दोस्तों, आ, हमारे फेस के दोनों तरफ यहाँ पर पैरोटिड ग्लैंड्स होती हैं और यदि ये दोनों तरफ की पैरोटिड ग्लैंड्स में स्वेलिंग आ जाए तो इस बायलेटरल पैरोटिड एनलार्जमेंट के क्या-क्या कारण होते हैं उसकी चर्चा करते हैं। सबसे पहला है Mumps. Mumps में दोनों तरफ की जो पैरोटिड ग्लैंड्स होती हैं उसमें स्वेलिंग और एनलार्जमेंट होता है। उसके बाद सिरोसिस ऑफ लीवर दूसरी कंडीशन है। तीसरी है इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस, जिसको के ग्लैंडुलर फीवर भी कहते हैं, और क्रॉनिक पेनक्रियाटाइटिस, सार्कोइडोसिस और मिकुलिक्स, मिकुलिक्स एल आई थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक, मिकुलिक्स डिजीज़, जिसमें भी जो है वो सैलिवरी ग्लैंड एनलार्ज।